तो <clears throat> देखो, कोई भी इकोनॉमी का डाउनफॉल जब होता है ना, ऐसे समझो, अब बिल्कुल इंटरेस्टिंग टॉपिक अपन पढ़ रहे हैं। कोई भी इंडस्ट्री जो है उसका डाउनफॉल हो रहा है, है ना, इंडस्ट्री है, इसका डाउनफॉल हो रहा है, ठीक है। मतलब कोविड आ गया तो कोविड आ गया तो उसके अंदर एकदम से गिर जाएगी सब कुछ, ठीक है। तो सब कुछ गिरने के बाद आपने बिजनेस साइकिल ऐसे पढ़ा था कि बिजनेस साइकिल के अंदर ये बताया था, जब सब कुछ गिर जाता है तो उसके बाद थोड़े दिनों बाद फिर recovery तो होगी ना। जैसे कोविड नाइन्टीन आया तो सब चले गए तबाही के अंदर, ठीक है, तबाही में चले गए तो recovery होगी। तो ये recovery किस तरह से होती है, ठीक है, how this recovery happen, that is important. वो recovery कैसे होगी, कोविड नाइन्टीन के बाद कैसी recovery हो रही है भाई, ऐसी recovery हो रही है या फिर कुछ ऐसी recovery हो रही है, है ना। तो इसके बेसिस पे क्या है, डिफरेंट डिफरेंट recovery curves होते हैं, वो recovery कर्व्स अपन इसके अंदर पढ़ लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले जो recovery कर्व पढ़ना है अपन को, वी शेप्ड recovery पढ़ना है। वी शेप्ड recovery का मतलब क्या है कि जब मान लीजिए एकदम से इकोनॉमी के अंदर शार्प डिक्लाइन आ गया, है ना, बर्बाद हो गई, राइट, फिर एकदम से उठी, तो भाई ये वी शेप बन गया ना, एकदम से बर्बाद हुई, बर्बाद होके फिर एकदम से उठी, ये मतलब टाइमलाइन है, ये टाइमलाइन है, ये ग्रोथ मान लो और ये टाइमलाइन मान लो। तो जो है इंडस्ट्री एकदम से गिरी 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 गिरी, एक पॉइंट आया, गिरती गई गिरती, फिर उठनी चालू करी तो भाई बहुत तगड़ी तरह से उठी है। तब ऐसा recovery जब हो रहा है, जब ये recovery जो हो रहा है, ठीक है, ये recovery जब हो रहा है तो this is known as what, this is known as V shaped recovery. इसको वी शेप्ड recovery बोला जाता है। तो वी शेप्ड recovery के अंदर अगर आप देखेंगे, the economy experiences a sharp decline, sharp decline experience कर रही है, but then bounce back almost immediately to its pre recession level, फिर वापस से बाउंस बैक कर गई, ठीक है। जैसे कोविड नाइन्टीन आया था, जब सब ऐसे सोच रहे थे भाई अभी ठीक है, अभी तो गम ही गम चल रहे हैं, ठीक है, इस तरह से आप देखेंगे हर कंट्री जो है पूरे वर्ल्ड की इकोनॉमी बिल्कुल नेगेटिव में जा रही थी, फिर एकदम से इसने इस तरह से recovery करी, राइट। तो आप यहाँ पर देखें, the period in which the economy remains at the low point, the bottom of V is extremely brief, ठीक है, बहुत ही छोटा। अब ऐसा नहीं हुआ है, देखो ऐसा नहीं हुआ है कि हुए थे, डूबे थे और डूब के फिर डूबते ही रह गए, डूबते रह गए, डूबते रह गए, डूबते रह गए, फिर जाके कभी किसी जमाने में recovery हुई है, ऐसा नहीं हुआ है, ठीक है। ये तो अलग शेप बन गया, तो यू शेप बन गया साहब। हुआ कैसे, डूबे और उठ गए, डूबे और उठ गए, ऐसे नहीं डूबे और फिर डूबते गए, डूबते गए, डूबते गए, डूबते गए, कभी किसी जगह फिर उठे, ऐसा नहीं हुआ। यहाँ पे वी शेप का मतलब जैसे जैसे एकदम से डूबे, है ना, तभी तो पॉइंटेड बनाए और फिर उठ गए। तो ये जो है, जो लास्ट पॉइंट है, इसके अंदर कंटिन्यू नहीं रखा गया है ना, एनलार्ज्ड नहीं हुआ ये, ठीक है, एकदम से फिर अपन इसके अंदर उठ गए, राइट। तो वी शेप recovery के अंदर क्या है, the economy experiences sharp decline, sharp decline अपन यहाँ पर देखने को मिला, but then bounce back almost immediately to its pre recessional level, pre recessional level पर ये आ गया।
समझ में आ रहा है? The period in which the economy remains at low point, the bottom of V is extremely brief. This may happen if the downturn in the economy that triggered it does not continue very long. ठीक है, there can be a seasonal slowdown where the firms are holding positions for momentarily unemployed customers. ठीक है, बहुत ही शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम है, राइट, और बहुत ही कम समय तक इस तरह की चीजें हुई। फिर उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद उड़ गया। Perhaps if the quick and innovative fiscal monetary measure successfully lessen the effect of the recession. ठीक है, I hope this is clear. तो हो सकता है कि भाई गवर्नमेंट ने संभल गई हो एकदम से और गवर्नमेंट ने कुछ ऐसे मेथड्स लगा दिए हो जिससे कि वी शेप recovery हो गई हो, राइट। तो देखो भारत के अंदर अगर हम देखेंगे तो data of user based industry, याद आया यूजर बेस्ड इंडस्ट्री कहाँ पढ़ा था सर? आईआईपी में पढ़ा था, है ना। एक सेक्टर बेस्ड, एक यूजर बेस्ड, वही चीज है, ठीक है। Is indicative of strong revival of both consumption and investment which all together amount account for about 90% of India's GDP. ठीक है, तो ये देखो वी शेप recovery, ये वी शेप recovery होती है, ये इस तरह से वी शेप recovery होती है, right. I hope this is clear to everyone, यहाँ तक सबको क्लियर है, है ना। वहीं एक होती है U shape recovery, U shape recovery, U shape recovery का मतलब क्या है कि गिरे थे पर गिरे संभलते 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 थोड़ा समय लग गया साहब, फिर जाकर recovery हुई है, तो ये यू शेप recovery हो जाती है। तो मतलब अगर मान लीजिए कोई गिरे और गिरने के बाद ऐसी recovery करे, ठीक है, जिसके अंदर से जो आपका जो वीक, वीक जो एरिया था, ठीक है, वो लंबे समय तक ऐसा रहा, तो that is known as U shape recovery. U shape recovery, the economy undergoes prolonged stagnation, prolonged stagnation यहाँ पर होता है following a downward trend, downward trend फिर उसके अंदर होता है, राइट। इट डाउनवर्ड ट्रेंड को फॉलो करता रहता है। It then gradually combine climbs, फिर वो धीरे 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 उठता है to its earlier peak. This prolong the recession which result in the jobless and depletion of the resources. It is less ideal than the V-shaped recovery but much better than the worst case scenario. ठीक है, तो V-shaped recovery जो होता है उससे एक तरह से क्या है, लेस आइडियल है, ठीक है। V-shaped recovery होनी चाहिए ना भाई, गिरे संभले गिरे संभले। अभी U-shaped recovery, ठीक है, जैसे मैं अगर अपनी बात करूं तो हमारे अभी U shape recovery चल रही है, Adhisthan IAS की, है ना। तो आप देखेंगे धीरे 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 बढ़ रहा है, ठीक है। बट हम देखो, हम लोग क्या है कि हमको ऐसा है कि स्टूडेंट्स को थोड़ा सा भी डाइवर्ट ना हो पढ़ाई से, राइट। बट स्टूडेंट्स बैठे हैं आजकल डाइवर्ट होने के लिए, इसलिए हम कोई ऐसे ऐसे वीडियो नहीं निकालते, तड़कते भड़कते से वीडियो निकाल दें जो काम के ना हो। और जिसको आप देखो कितना ज़्यादा यूट्यूब पे कचरा भरा हुआ है, आप देखेंगे लॉरेंस बिश्नोई के ऊपर कितने सारे वीडियो आ गए और आपने देखे भी हैं, है ना। एक सिंपल सी ये बात करने के लिए कि कन- कनाडा ने एक तरह से मिस एलिगेशन लगा दिया भारत के ऊपर, बस यही है। और इसके कारण डिप्लोमेट्स जो है एक दूसरे की कंट्री में से डिप्लोमेट्स को निकाल दिया, बस यही चीज़ है। अब इसके ऊपर इतने सारे वीडियो और सलमान खान और पता नहीं क्या, ये आईएएस की आईएएस के बच्चे ये पढ़ेंगे क्या, ये बताओ कि कौन है लॉरेंस बिश्नोई। आ, इसमें ये क्वेश्चन है, who is Lawrence Bishnoi, kindly explain what is the history of Lawrence, मतलब पर्सनैलिटीज के अंदर ये आएँगे, बिश्नोई जी आएँगे। अब तो कहने का मतलब ये है कि भाई हमको क्या करना है, हमको अपने एक अप्रोच बिल्कुल रखना है क्लियर, ठीक है। हम पढ़ने वाले बच्चे हैं, ठीक है, बट आजकल इसीलिए तो ये जो जैसे हम तो क्वालिटी प्रोवाइड, आप देख रहे हैं कितनी क्वालिटी के ऊपर हम फोकस करते हैं, राइट। हम ये नहीं चाहते कि हमको ऐसा लगता है यार हम कुछ गलत अगर दिमाग में घुसा देंगे बच्चे के और उसके अंदर वो लिख कर लिया, हमारे तो व्यूज आ जाएँगे पर फिर बच्चे को नुकसान हो जाएगा। पर बच्चे आजकल समझते ही नहीं है, क्या करें। ठीक है, उनको वही चाहिए तड़कता भड़कता। अब उनका भी गलती नहीं है, मतलब ये सोशल मीडिया के बाद हो ही ऐसा गया है, शॉर्ट वीडियोस का ट्रेंड, और उसके अंदर शॉर्ट वीडियो में मैं कहाँ से समझा दूँ तुम्हें इतने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट, समझ रहे। तो कई बार सोचा कि यार चलो हम भी शिफ्ट करते हैं, ठीक है, बट फिर सोचा कि नहीं यार रहने देते हैं, अपन मेहनत में बिलीव करते हैं, एक दिन हो सकता है अपन को सक्सेस मिले, राइट। तो अभी मतलब अल, अलग सा माहौल बना हुआ है अगर आप देखेंगे ना एजुकेशन सेक्टर के अंदर। बच्चा पता नहीं क्या चाहता है। अब बच्चे को समझना चाहिए, मैं तो बोल रहा हूँ स्टूडेंट को समझना चाहिए। स्टूडेंट इतना इतना इंटेलिजेंट स्टूडेंट है अभी आईएएस एस्पिरेंट, वो नहीं समझ सक रहा है क्या? वो नहीं समझ रहा कि भाई वो मिलियंस मिलियंस व्यूज देखने वाले कौन है, वही लोग हैं, है ना। तो एक मैच्योर पर्सन चाहिए आईएएस के लिए कि जो समझे कि भाई मेरा भला क्या है, मेरा बुरा क्या है, कम से कम इतना तो समझे। इसलिए हम ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को ये बोलते रहते हैं भाई इस इस तरह की फालतू की चीज़ें मत देखा करो प्लीज, ना। इसमें देखते तुम वो दुख हमें होता है, हमें लगता है कि यार हम लोग सही से आपको गाइड नहीं कर पा रहे। और अब देखो अब इंस्टीट्यूट्स में भी, अब जैसे मैं पाथ फाइंडर में था तो मैं भी क्या कर रहा था, मैं भी वही चीज़ कर रहा था। उससे इतना फ्रस्ट्रेशन आता है। आप एजुकेटर से बात करो, बोले यार पता नहीं क्या ही पढ़ा रहे हैं हम। मैं बता रहा हूँ, हम ऐसे बैठते थे सारे एजुकेटर और ये डिसाइड करते थे क्या टॉपिक्स आज निकालने पड़ेंगे, आज निकालने चाहिए हमें। तो ये सर ये वाला टॉपिक निकालते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक आया है, है ना। मैंने ऐसे बोला, बोलो बोलो नहीं नहीं सर इस पे व्यूज नहीं आएँगे। ऐसे डिसीजन मेकिंग होती है। बोले व्यूज नहीं आएँगे सर, तो सर ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है सर, व्यूज आएँगे ही नहीं क्या मतलब है, निकालोगे तुम्हारा अपना ही नुकसान हो जाएगा सर।
ठीक है, तो सर ऐसा ये निकालते हैं सर, इस पे आएँगे व्यूज, बस वो निकाल दिया। अब सारे इंस्टीट्यूट वही कर रहे हैं, जिससे कि क्या है, जिससे कि बच्चे एकदम से आ जाएं, खूब सारे बच्चे, और खूब सारे मान लो एक लाख बच्चे आ गए चैनल के ऊपर, तो एक लाख में से कम से कम पचास बच्चे तो सिलेक्शन फंसेंगे ही, है ना, पचास बच्चे तो एक तरह से कोर्स लेंगे ही, इस तरह का अप्रोच चल रहा है। तो ये एक लाख बच्चे आए, क्वालिटी से आए तब आए ना मजा भाई, क्वालिटी प्रोवाइड करके बताओ, फिर लेकर बताओ, फिर मैं मानूं, पर होता ही नहीं, पता नहीं क्या ही चल रहा है सिस्टम में। चलो, तो I hope this is clear to everyone. यहाँ तक सबको आ रहा है। यू शेप्ड recovery का मतलब समझ में आ रहा है कैसे recovery हुई। अब recovery बहुत लंबे समय तक स्टैग्नेशन फेज चला गया और फिर इसके अंदर इस तरह से जा रहा है, राइट। चलो <clears throat> अब आगे हम पढ़ते हैं L shaped recovery. L shaped recovery क्या होगा? L shaped recovery, L shaped recovery देखो इस तरह से है कि L shape recovery represent the worst case situation, ये बड़ा वर्स्ट केस सिचुएशन होता है, राइट। तो देखो even after several years the economy in this case is unable to reach its peak, peak पे पहुंच ही नहीं पा रही है, right. It sometimes called the depression, depression की स्पेस में आ गया कि इकोनॉमी जा, जा ही नहीं पा रही है, तो मतलब ऐसा है कि भाई पीक पे पहुंच ही नहीं पा रही। जैसे ये आया वी शेप जो था अपना, वो तो बहुत ही मस्त था, गिरे संभल गए, ठीक है, ये वी शेप हुआ। यू शेप क्या हुआ, यू शेप इस तरह से हुआ, चलो संभल तो गए। एल शेप का मतलब समझ में आ रहा है, वो भाई कब पहुंचेगा पीक पे वापस, यहाँ पर कब पहुंचेगा, यहाँ से जहां से आया था वहां से, ओ ये चल रहा है, ये चल रहा है, इस तरह से स्टैग्नेंट सा फेस हो गया। और, और जो होगा वो इस तरह का समझ लो, ये एल शेप, बहुत ही स्लो recovery हो रही है तो बहुत स्लो recovery है, तो नहीं हो रही है तो फिर बहुत ही स्लो recovery हो रही है, चलता जाओ चलते जाओ चलते जाओ, कभी आया ही नहीं है, पीक पे आ ही नहीं पा रहा है। तो ये तो वर्स्ट केस है कि भाई एक बार गिरे तो ऐसे गिरे कि बस फिर recovery नहीं हो पा रही, ठीक है। तो I hope this is clear to everyone. तो यहाँ पर आप देखो, of all the forms this has the longest recessionary time, सबसे लंबा रिसेशनरी टाइम है साहब यहाँ पर। Sometimes the decline and the gradual recovery persist eternally, eternally persist है कि भाई आप तो हो ही नहीं सकता, कुछ हो ही नहीं पाएगा, समझ में आ रहा है। It can takes years, ठीक है, बहुत समय ले सकता है ये, for the economy to get back where it was pre down, pre downturn, ठीक है, जहां पर ये डाउनटर्न के वक्त थी, ठीक है, यहाँ पर जो थी ये तो कभी अचीव होगा ही नहीं, ये पोजीशन तो कभी अचीव हो ही नहीं रही, बहुत मुश्किल हो गया कि जो अच्छे दिन थे ना हमारे वो आए नहीं, जो पहले किसी जमाने में आए हुए थे नहीं आ रहे। जो हमारा एक था खुशी का जो समय था, ठीक है, जिसके अंदर हम बहुत हैप्पी रहते थे, वो आ ही नहीं रहा है, लंबा समय लग गया है, ठीक है। तो it can takes years for the economy to get back to where it was pre downturn and in some cases this slow revival drags on indefinitely, लंबे समय तक ये चल जाता है। ये है एल शेप recovery. एक होती है के शेप्ड recovery.
के शेप्ड recovery. अब के शेप्ड recovery के अंदर क्या है, देखो क्या हुआ, <clears throat> एक तरह से के शेप्ड recovery समझो कि डाउन चले गए, पूरी इकोनॉमी डाउन चली गई, है ना। अब क्या हुआ, कुछ सेक्टर तो बहुत अच्छा ग्रो कर गए, वी शेप recovery में कर गए, और कुछ सेक्टर जो है ग्रो नहीं कर पाए, वो नेगेटिव में चले। कुछ सेक्टर तो अच्छा ग्रो कर गए और कुछ सेक्टर अच्छा ग्रो नहीं कर पाए। तो this type of recovery is known as K shaped recovery. इसको हम के शेप्ड recovery कह रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आप यहाँ पर देखें कि जैसे अपन कोविड से पहले की बात करते हैं, कोविड से पहले सारी इंडस्ट्री जो है मस्त तरीके से इस तरह से चल रही थी, वेदर इट इज ये जो travel industry, entertainment industry, hospitality, food service, ये इंडस्ट्री हो या फिर टेक्नोलॉजी, रिटेल, सॉफ्टवेयर सर्विस हो, ये सर्विस हो, दोनों मस्ती से चल रही थी। देखो मस्ती से चल रही, पर फिर एक इकोनॉमिक रिसेशन आया, दोनों डाउन हो गई, दोनों गई। अब आप देखेंगे कुछ इंडस्ट्री तो कोविड के बाद कुछ इंडस्ट्री जब recovery फेज में तो कुछ तो अच्छे डेवलप कर गई। कौन कौन सी? टेक्नोलॉजी वाली, ठीक है, बहुत सारे चैनल्स खुल गए, एजुकेशन के चैनल्स, ठीक है, टेक्नोलॉजी वाली, रिटेलिंग वाली, सॉफ्टवेयर सर्विस वाली, ये तो अच्छे से डेवलप कर गई। और कुछ जो थी जैसे travel, entertainment, hospitality, food service, ये डाउन चली गई। समझ में आ रहा है? आप देखेंगे सिनेमा हॉल खुलते खुलते ही तीन चार साल लगे थे। एक बार तो ऐसा था कि एक सीट ये है, फिर खाली, और फिर एक सीट ये, फिर खाली, फिर एक सीट ये, फिर खाली, इस तरह से आप बैठ सकते हो सिनेमा में, है ना। ऐसा आया था ना स्टार्टिंग में एक रूल आया था कोविड के बाद, जैसे कोविड ना हो। तो देखो इस तरह two diagonal lines of letter K represent this separation between two distinct economic groupings, ठीक है। ये होता है अपना एक तरह से के शेप्ड recovery. तो देखो in this scenario one sector of the economy has a recovery that is V shaped, एक तो वी शेप्ड की recovery है और यू शेप की recovery हो रही है, वाइल द अनदर सेक्टर जो है उसके अंदर जो recovery हो रही है वो एक तरह से एल शेप्ड की recovery हो रही है। तो that is known as what, that is known as K shaped recovery. इसको बोलते हैं के शेप्ड recovery. अब हम पढ़ते हैं W shaped recovery. W shaped recovery क्या होता है ये अपन इसके अंदर देखते हैं। चलो <clears throat> डब्ल्यू शेप recovery में जैसे मान लीजिए पहले तो ग्रोथ हो रही थी, हो रही थी, एकदम से फिर डाउन गए, डाउन गए, तो डाउन करने के जाने के बाद फिर उठे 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 उठे, एकदम से उठे, फिर वापस से डाउन चले गए, अरे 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 अरे, फिर वापस से क्या हुआ, वापस से उठे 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 उठे, फिर चले गए, राइट। फिर एक तरह से हमना, तो ये डब्ल्यू शेप्ड बना जिसके अंदर एक डाउन टर्न यहाँ पर देखने को मिला, एक डाउन टर्न यहाँ पर आपको देखने को मिला, ठीक है। तो ये पहला डाउन टर्न हुआ, ये दूसरा डाउन टर्न हुआ। जनरली ये कर्व इस तरह से होता है, जैसे यहाँ पर आया, ठीक है, फिर एकदम से गिर गया, राइट, फिर गिरने के बाद recovery हुई थी, recovery हो ही रही थी, फिर एकदम से वापस गिर गया, फिर वापस से उठा। इस तरह की जब recovery होती है तो that is known as W shaped recovery. दो रिसेशन इसके अंदर देखने को मिलते हैं, right, two recessions in one.
तो this is known as W shape recovery. The economy might occasionally enter a second recession due to the nature of the global event. सही हो रहा था, सब कुछ सही हो रहा था, पर कुछ ग्लोबल इवेंट हो गया, इसके कारण फिर है ना अननेचुरली एक तरह से रिसेशन में चला गया। फिर होना तो है ग्रोथ, पर थोड़ा लॉन्ग पीरियड हो गया फिर, क्योंकि एक बार वापस नीचे जाके फिर ऊपर आ गया, पर ऊपर आ गया है, ठीक है, नहीं तो डब्ल्यू शेप नहीं बन पाएगा, डब्ल्यू शेप ऐसे रह जाएगा फिर, तो ये कोई शेप नहीं हुआ, तो ऊपर आ गया है वापस, है ना। आ भी रहा था स्टार्टिंग में आ रहा था, मान लीजिए रशिया यूक्रेन का वार हो गया तो थोड़ा नीचे चला गया, फिर वापस आ गया, ठीक है। तो this is known as what, this is known as W shaped recovery, इसको डब्ल्यू शेप्ड recovery कहेंगे। हाँ बिल्कुल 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 किशन, बिल्कुल एल शेप से क्या बिल्कुल अच्छा है ये, है ना, एल शेप से बिल्कुल अच्छा है, वेरी गुड। तो I hope this is clear to everyone, है ना। आज का क्लास अपन इतना ही रखते हैं, दैट्स ऑल। अपन ने सारे कर्व्स इसके अंदर पढ़ लिए, राइट। तो कर्व्स कभी कभार पूछ लिए जाते हैं ऐसे इस तरह से। अगर आप देखें इनको एक साथ, अगर आप देखने की कोशिश करें तो इस तरह से यहाँ पर देख सकते हैं, ये वी शेप्ड है, ये यू शेप्ड है, ये डब्ल्यू शेप्ड recovery है, ये एल शेप्ड recovery, राइट। इस तरह से आपको इसके अंदर पढ़ना। तो that's all for today's class, thank you so much, bye bye, take care and have. Hello everyone, कैसा लग रहा है आपको ये course? I hope you are enjoying this. मैं आपको बीच में इसलिए डिस्टर्ब करने आ गया, एक चीज याद दिलानी है आपको कि आप इसके शॉर्ट नोट्स बनाते रहें, that is going to be very helpful for you. Examination के अंदर वो आपको बहुत हेल्प करेगा। Second thing I want to let you know is that कि हमने एक और कोर्स डिजाइन करा है आपके लिए, that is going to be very important for you. This batch is very important for those students who are giving the prelims examination again and again but got failed in the examination. अब उनको समझ में नहीं आ रहा कि हम क्या करें साहब, उनको बहुत ज्यादा टेंशन हो रही है, उनको ये लगता है कि हमारी प्रॉब्लम कोई समझ नहीं पाता। हम कोई इंस्टीट्यूट में जाएँगे तो इंस्टीट्यूट वाला हमको टेस्ट सीरीज सजेस्ट कर देगा, टेस्ट सीरीज कर लो। टेस्ट सीरीज के हम करते हैं क्वेश्चंस, बट वो क्वेश्चंस पूछे नहीं जाते PRELIMS एग्जामिनेशन के अंदर। आप मेहनत बहुत कर रहे हो बट यहाँ पर एक दिक्कत आ रही है आपको, आपका PRELIMS एग्जामिनेशन इसलिए कवर नहीं हो रहा, क्लियर नहीं हो रहा, क्योंकि आप यहाँ पर दो गलतियाँ कर रहे हैं मेजर। और दो गलतियों में से पहली गलती आपकी लाइफ स्टाइल है और दूसरी गलती आपकी है कि आप क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर रहे या फिर आपको क्वेश्चन सॉल्व करने का तरीका नहीं पता है, राइट। PRELIMS एग्जामिनेशन क्लियर करने के लिए कम से कम 5000 क्वेश्चन सॉल्व करने चाहिए। हम इस बैच के अंदर आपको 9000 प्लस क्वेश्चन सॉल्व करवाएँगे, दैट इज आवर टारगेट। और इस बैच के अंदर आपको वीडियो कोर्सेज भी दिए जाएँगे जो कि आपके कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे, और इसके साथ-साथ आपको यहाँ पर इस बैच के अंदर क्वेश्चन सॉल्विंग पे भी हमारा फोकस रहेगा। देखिए ये जो सिलेक्शन बैच है ये हम उन स्टूडेंट्स के लिए कर रहे हैं जो कि थोड़े बहुत पढ़ लिए हैं PRELIMS एग्जामिनेशन के लिए। इसके अंदर हम आपको कंप्लीट क्लासेस करवाएँगे, बट उसके साथ-साथ हमारा एमसीक्यू के ऊपर ज्यादा फोकस रहेगा। हम ज्यादा से ज्यादा एमसीक्यूज आपको सॉल्व करवाने की कोशिश करेंगे। आप टेस्ट सीरीज लेते हैं, टेस्ट सीरीज लेने से कुछ फायदा नहीं होगा, पिछले साल भी आपने ली थी, उससे पिछले साल भी आपने ली थी, बट ये कोर्स से आपको 100% सिलेक्शन की गारंटी हम देते हैं।
राइट। अगर आप इस कोर्स को ढंग से फॉलो करोगे तो इस कोर्स को बनाने के लिए, इसको विचार करने के लिए इसके ऊपर, ठीक है, मेरे को कम से कम एक महीना लगा है कि किस तरह से इस कोर्स को डिजाइन करूं, और हमारी पूरी टीम लग रही है इसके अंदर, सारी क्लासेस मैं लूंगा, पर बैकअप के अंदर पूरी टीम्स को, क्योंकि हमको 9000 प्लस क्वेश्चंस बनाने हैं और वो भी यूपीएससी लेवल से थोड़े से ऊपर बनाने हैं क्वेश्चंस, वो सारे क्वेश्चंस हम आपको सॉल्व करवाएंगे, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। इसके साथ साथ सीसेट का भी है। चलो, सो हमारा जो फोकस है वो ये है कि आपको इस चक्रव्यूह से बाहर निकालें, और इसके लिए हमने बैच अनाउंस करा, इसकी डिटेल्स इस तरह से। Hello everyone, I welcome you all at Adhisthan IAS. Adhisthan IAS में आपका स्वागत है। We are very glad to announce you that we are launching a very unique batch for the prelims 2025. Prelims 2025 preparation जो स्टूडेंट कर रहे हैं उनके लिए हम बहुत ही यूनिक बैच यहाँ पर लॉन्च कर रहे हैं। Name of the batch is the selection batch. This batch is going to start from 15th November. 15 नवंबर से ये बैच स्टार्ट होने वाला है। This batch, as the name suggests, is fully focused on getting you selected in the prelims 2025 examination. देखिए कि जैसे मैंने आपको बताया कि this is a unique batch for prelims 2025। ऐसा पहली बार यूपीएससी सीएसई की हिस्ट्री के अंदर हो रहा है कि कोई इंस्टीट्यूशन इतना डेडिकेट बैच PRELIMS 2025 के लिए लॉन्च कर रहा है। ये एक तरह से पूरा कंप्लीट सॉल्यूशन आपको PRELIMS 2025 का प्रोवाइड करता है। देखिए, द सिलेक्शन बैच को हमने दो तरह के स्टूडेंट्स के लिए बनाया है। पहले तरह के स्टूडेंट्स वो हैं जो कि फ्रेशर्स हैं, जिन्होंने अभी तक कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग नहीं कर पाए या फिर उनकी कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग बहुत वीक रह गई है, इन्होंने कोई अभी तक इंस्टीट्यूट ज्वाइन नहीं करा है, ये पहली बार चाहते हैं कि हम PRELIMS की प्रिपरेशन करें और PRELIMS को इसी साल हम इसके अंदर PRELIMS निकालें। इन बच्चों को ऑफकोर्स बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, इनके लिए हमने अलग से स्ट्रेटेजी यहाँ पर बनाई है। दूसरा ग्रुप ऑफ स्टूडेंट्स है एडवांस स्टूडेंट्स। एडवांस स्टूडेंट्स मतलब जिन्होंने कभी PRELIMS की प्रिपरेशन करी है और PRELIMS की प्रिपरेशन करने के बाद अब उनको समझ में नहीं आ रहा है कि वो क्या करें। उनकी जनरली अप्रोच ये होती है कि वो एक टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर लेते हैं। कोई भी इंस्टीट्यूट की टेस्ट सीरीज ज्वाइन करने भर से आपका PRELIMS में सिलेक्शन नहीं होगा बच्चों। इसके अंदर कम से कम PRELIMS के अंदर आपको 5000 प्लस क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे, तब जाकर आपका PRELIMS में सिलेक्शन होता है। आप जब भी टेस्ट सीरीज ज्वाइन करते हैं, जैसे पिछले साल आपने टेस्ट सीरीज ज्वाइन करी होगी, आपने स्टार्टिंग के 4-5 टेस्ट तो बहुत एंथुजियास्टिकली दिए होंगे, बट उसके बाद आपका एंथू कम हो जाता है। That is very very normal, it is very very obvious. Second important thing is that कि PRELIMS की टेस्ट सीरीज ज्वाइन भर करने से आपका काम नहीं चल रहा है, क्योंकि आप उसका एनालिसिस अच्छे से नहीं कर रहे हैं। आपकी इसी सभी समस्याओं को दूर करने के लिए हमने ये द सिलेक्शन बैच स्टार्ट करा है। पहले हम एडवांस स्टूडेंट्स के बारे में बात करते हैं। हम एडवांस स्टूडेंट्स को 8000 प्लस क्वेश्चन सॉल्व करवाएंगे। जी हाँ, this is our personal guarantee कि हम 8000 प्लस क्वेश्चंस यहाँ पर सॉल्व आपको करवा रहे हैं। इसके अंदर कैसे रहेगा, डेली के 50 क्वेश्चंस लाइव एमसीक्यू सॉल्विंग क्लास यहाँ पर रहेगी, जिसके अंदर आपको क्वेश्चन सॉल्व करने ही पड़ेंगे, आपके पास और कोई चॉइस, चॉइस होगा नहीं।
इसके अंदर complete coverage of currentaffairs भी होगा थ्रू एमसीक्यूज। यहां पर आप देखेंगे स्पेशल टेस्ट सीरीज रहेगी जीएस की, स्पेशल टेस्ट सीरीज रहेगी करंट अफेयर्स की, और यहां पर special test series again CSAT examination की भी स्पेशल टेस्ट सीरीज रहेगी। तो एडवांस स्टूडेंट्स के लिए this is going to be very important because हम यहाँ पर आपको आपके हिसाब से प्रिपरेशन करा रहे हैं, क्योंकि आप अब पढ़ लिए हैं, आपको सिर्फ और सिर्फ रिगरस प्रैक्टिस करनी है और हम आपको ये पूरा का पूरा इसके अंदर करवाएंगे। अब आइए हम ये समझते हैं कि फ्रेशर स्टूडेंट जिन्होंने अभी तक प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं करी है उनके लिए हम किस तरह के फीचर्स इस बैच के अंदर प्रोवाइड कर रहे हैं। देखिए ये स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको पूरा का पूरा पढ़ना भी है और इसी साल उनको सिलेक्शन भी चाहिए, मतलब उनके लिए वो सारी चीजें तो होनी चाहिए जो कि एक एडवांस बैच के अंदर है, बट इसके अलावा इनके लिए और भी फीचर्स होने चाहिए। तो सबसे इंपॉर्टेंट फीचर और सबसे पहला फीचर मैं आपको इसके अंदर बता रहा हूं, लाइव और रिकॉर्डेड जीएस क्लासेस आपको यहां पर मिलेंगी। जी हाँ, पूरी जीएस क्लासेस का पूरा सिलेबस जो होगा वो हम रिकॉर्डेड क्लास के फॉर्म में या फिर लाइव क्लासेस के फॉर्म में हम आपको प्रोवाइड करेंगे। Live classes science and technology की होगी और बाकी जो भी क्लासेस होंगी वो, वो हमारे मॉड्यूलर बैच जो कि एक हाई क्वालिटी के बैच है जिसके अंदर सब कुछ कवर करा गया है प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से, वो बैचेस आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। इसके साथ साथ सीसेट की भी लाइव और रिकॉर्डेड क्लास रहेगी, बिकॉज हम यहाँ पर आपका कोई भी चीज छोड़ना नहीं चाहते हैं, एक कॉम्प्रिहेंसिव सॉल्यूशन प्रोवाइड कर रहे हैं आपको प्रीलिम्स 2025 के लिए। Third important thing is that कि डेली 50 क्वेश्चंस एमसीक्यू सॉल्विंग क्लास रहेगी जो कि एडवांस बैच के अंदर भी रहेगी, right. Complete coverage of currentaffairs through MCQs, again advance batch का फीचर है ये। और इसी तरह से special test series for GS और special test series for currentaffairs यहाँ पर इसके अंदर प्रोवाइड करी जाएगी और इसके साथ साथ special test series for CSAT will also be provided to you. तो इस तरह से हमने इस बैच के फीचर्स बताए एडवांस स्टूडेंट्स के लिए as well as fresher student के लिए। अब आइए हम डेली शेड्यूल के बारे में बात करते हैं कि व्हाट इज डेली शेड्यूल। तो डेली शेड्यूल के अंदर अगर आप देखेंगे इसके अंदर शेड्यूलिंग हमने इस तरह से करी है कि आपकी प्रिपरेशन के साथ साथ मैं भी आपके साथ साथ पूरे टाइम ही अवेलेबल रहूंगा। तो I am available to you, जब जब आप प्रिपरेशन के मोड के अंदर होंगे तो मैं भी एक तरह से आपके साथ साथ प्रिपरेशन मोड के अंदर हूं। सबसे पहले सुबह उठकर हम 5:30 से 5:45 AM तक योगा क्लास करेंगे। This class is very important because एक तो ये आपका रूटीन बनाएगी कि आपको डेली 5:30 पे उठना होगा। उसके बाद योगा के अंदर हम कुछ ऐसी एक्सरसाइजेस करेंगे जो कि आपके ब्रेन के लिए, आपकी मेमोरी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद ठीक 7 बजे आपकी क्लास स्टार्ट हो जाएगी जिसको हमने बोला है daily live test class. Daily live test class के अंदर हम आपको एक पूरा क्वेश्चन का सेट देंगे, ठीक है, जिसके अंदर एक एक करके क्वेश्चंस को लाइव आपको सॉल्व करना होगा। मैं वहां पर प्रेजेंट होऊंगा, हम जैसे ही उस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के बाद उसको किस तरह से आपको सॉल्व करना चाहिए था वो मैं आपको बताऊंगा, और इसके साथ साथ मैं आपको उसका आसपास के सारे टॉपिक का कंप्लीट कवरेज आपको दूंगा। तो कॉन्सेप्ट बिल्ड होगा आपका, क्वेश्चन सॉल्व करने की एबिलिटी आपकी डेवलप होगी इस क्लास के अंदर। इसके अंदर हम 25 से 30 क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। इसके बाद क्या होगा, ठीक 12 बजे आपके पास एक टेस्ट आ जाएगा। इस टेस्ट के अंदर GS as well as CSAT के कॉम्प्रिहेंशन के क्वेश्चन दे रखे होंगे। तो यहाँ पर जीएस के जो क्वेश्चंस होंगे वो 30 क्वेश्चंस होंगे और कॉम्प्रिहेंशन स्टार्टिंग में हम 1 कॉम्प्रिहेंशन देंगे आपको, फिर उसके बाद आपको 2 कॉम्प्रिहेंशन दिए जाएंगे। ये पूरा टेस्ट आपको 1.5 घंटे के अंदर सॉल्व करना है, वन एंड हाफ आवर्स, और बाकी का आधा घंटा आपको एनालाइज करना है कि आपने कौन-कौन से क्वेश्चंस के अंदर मिस्टेक्स करी, कौन-कौन से गलत क्वेश्चंस यहाँ पर हो सकते हैं। इसी टेस्ट को हम ठीक 5 बजे डिस्कस करेंगे, जिसके अंदर मैं पूरा का पूरा टेस्ट आपको डिस्कस करूंगा। अगेन मैं बताऊंगा कि किस तरह से आपको क्वेश्चंस सॉल्व करने चाहिए थे, क्या-क्या आपकी गलती है उसको कैसे इंप्रूव करेंगे, और इसके बाद एक टेस्ट डिस्कशन के साथ-साथ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। फिर लास्ट में उन स्टूडेंट्स के लिए जो कि एडवांस बैच नहीं लिए हैं, जो कि फ्रेशर्स बैच लिए हैं, 7 से 9 बजे तक आपकी रिकॉर्डेड क्लास आपको दी जाएगी। कुछ क्लासेस जो होंगी वो लाइव क्लासेस ली जाएंगी, जैसे सीसेट का पूरा बैच मैं आपको लाइव पढ़ाऊंगा, ठीक है। इसके साथ साथ साइंस एंड टेक्नोलॉजी की लाइव क्लासेस होंगी, बाकी सभी आपको रिकॉर्डेड फॉर्म के अंदर मिलेगी। This last point is only for the fresher students, fresher students के लिए ही है ये। एडवांस स्टूडेंट्स को ये रिकॉर्डेड और लाइव क्लासेस नहीं प्रोवाइड करी जाएंगी। अब आइए हम फीस स्ट्रक्चर की बात कर लेते हैं इसके अंदर। देखिए, फीस स्ट्रक्चर दोनों स्टूडेंट्स के लिए अलग-अलग तरह की फीस स्ट्रक्चर है। फ्रेशर्स के लिए ये फीस स्ट्रक्चर है 19,500 और एडवांस स्टूडेंट्स के लिए फीस जो है 15,000 रुपीज का फीस है। अब आइए हम आते हैं रजिस्ट्रेशन प्रोसेस के अंदर। आपको स्क्रीन पे एक पेमेंट डिटेल दिख रहा होगा और एक स्कैन कोड दिख रहा होगा। इन दोनों के थ्रू आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। इनिशियली आपको रजिस्ट्रेशन फीस जो डिपॉजिट करानी है वो 500 रुपीज जमा करानी है। आप जैसे ही 500 रुपीज जमा कराएंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। This registration fees is just to book your seat. उसके बाद आपको 5 डेमो क्लासेस दी जाएंगी। अगर आपको ये बैच अच्छा लगता है तो ही आप इसको ज्वाइन करिएगा। तो 500 रुपीज रजिस्ट्रेशन फीस इसलिए है क्योंकि सीट्स बहुत लिमिटेड है इसके अंदर, सिर्फ हम ज़्यादा स्टूडेंट्स पे फोकस नहीं कर सकते, ज़्यादा स्टूडेंट्स पे फिर हम ध्यान नहीं दे पाएंगे, इसलिए हमने स्टार्टिंग के अंदर इस बैच के अंदर सिर्फ 30 स्टूडेंट्स रखे हैं। आप यहाँ पर नीचे देख सकते हैं कि मेरा कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पर दे रखा है। This is my personal contact number eight seven double eight two four eight seven three four. इस पे आप डायरेक्टली मुझसे बात कर सकते हैं। अगर आपके कोई भी डाउट है इस बैच को लेकर, किसी भी तरह की क्वेरीज है इस बैच को लेकर, तो आप इसमें मेरे से डायरेक्टली बात करके सॉल्व कर सकते हैं। Thank you so much for listening me so kindly. Bye bye, take care and have a nice day.